लगभग हम लोगों को चार, तीन, चार सौ मीटर तक प्रशासन के लोग कम से कम पच्चीस, पचास के संख्या में हम लोग पांच युवाओं को पहले घसीटा गया, उसके बाद से डंडे से मारा था लो तो आज भी दाग पड़ा है। तो ये बर्बरता पूर्वक उन लोगों ने हम लोगों पे लाठी भी चलाया और ज़बरदस्ती खींच करके हटाया गया भी, जबकि मुख्यमंत्री जी हम काफिला रोके थे और ये भी पूछे थे कि क्या मामला है बताओ, लेकिन प्रशासन के लोग हम लोगों को वहां जाने नहीं दिए, हम लोगों से बात नहीं करने दिए। मिल करके ही रहेगा, हमको उम्मीद है, क्योंकि हम लोग ये लड़ाई अनवरत जारी रखेंगे। इस लड़ाई को हम लोग खत्म करने वाले नहीं हैं। जब तक गोपालगंज में एक विश्वविद्यालय नहीं हो जाता है, हम इस लड़ाई को आगे जारी रखेंगे।
विगत दो वर्षों से हम लोग इस पर लड़ाइयाँ लड़ रहे हैं। पटना पैदल आने का काम किया था हमने, तब माननीय मुख्यमंत्री जी हमसे मिलने से मना कर दिए। तो आखिरकार हमने ये प्लान बनाया कि कैसे मुख्यमंत्री जी तक अपना ज्ञापन पहुंचाने पहुंचाया जाए। तो हम लोग को ये सही लगा तो हम लोगों ने किया। अब हम लोग के हाथ में एक सैंतालीस सौ था नहीं, एक ज्ञापन था जो कि मुख्यमंत्री जी को देना था। अब वोट दिए हैं तो भाई इतना तो ले ही सकते हैं।
कि जितने बड़े से बड़े नेता आ जाएं हम उनको भी रोकेंगे, और इसलिए रोकेंगे कि हमको गोपालगंज में विश्वविद्यालय देखना है, हमको चाहिए विश्वविद्यालय, हम पीछे नहीं हटेंगे। आज वादा करते हैं कि जितने भी बड़े से बड़े नेता आ जाएं हम सबको रोक करके अपना ज्ञापन देंगे। उसके लिए चाहे हमको जेल जाना पड़े, चाहे कितना लाठियां खाना पड़े, चाहे गोली का खाना पड़े, हम रोकेंगे और अपनी बातों को पहुंचाएंगे। गोपालगंज में एक विश्वविद्यालय के लिए पिछले दो वर्षों से लगातार आंदोलन कर रहे हैं, लगातार संघर्षरत हैं, और हम लोग को लगा कि अगर हमारे मुख्यमंत्री जी हमारे घर के तरफ से जा रहे हैं तो हम लोग उनको रोक करके अपना ज्ञापन दे दें और ज्ञापन के माध्यम से हम उनको अवगत करा दें कि गोपालगंज में एक विश्वविद्यालय की ज़रूरत है। लेकिन हमारी बहनों का क्या, वो मजबूरन अपनी प्रतिभा को दाब के और अंततः शादी ब्याह करके किसी घर में जा करके रोटियां बनाने का काम करती हैं, उनके प्रतिभा को सरकार दाब रही है। अगर कितना हमारी बहनें हैं जो बाहर नहीं जाती हैं, बाहर नहीं जाके पढ़ पाती हैं और उनकी प्रतिभा दब जाती है, इसी को देखते हुए हम लोग गोपालगंज में एक विश्वविद्यालय की मांग किए हैं। और अगर मिलता है तो समझ लीजिए कि न जाने कितनी बहनों को, बहनों का भविष्य सुनिश्चित हो जाएगा और न जाने कितने युवा साथियों का भविष्य सुनिश्चित हो जाएगा। ये हम लोग लगातार हर प्रखंड में हम लोग एक बैठक कर रहे हैं, जिस बैठक में तमाम युवाओं को इकट्ठा कर रहे हैं। आप देखे होंगे दो तीन बैठक हम लोग अभी सुनिश्चित कर चुके हैं और दो तीन बैठक हम लोग का हो भी चुका है। उसमें हम लोग लगातार युवाओं को इकट्ठा करके उन लोगों को बताया जा रहा है कि विश्वविद्यालय का क्या, अगर गोपालगंज में विश्वविद्यालय आता है तो उसका क्या प्रभाव पड़ेगा। उन लोगों को जागरूक किया जा रहा है ताकि युवा जैसे जगेंगे, उसके बाद से हम लोग फिर से गोपालगंज में डीएम साहब को ज्ञापन दे के पैदल आएंगे और पटना की सड़कों को जाम करेंगे अगर हमको विश्वविद्यालय नहीं मिलता है।
राज्य के मुखिया नीतीश कुमार का काफिला गोपालगंज में पहुंचता है। गोपालगंज में एक सड़क पर से उनका काफिला गुजर रहा होता है और अचानक पांच लड़के आते हैं और वे नीतीश कुमार के काफिले को रुकवा देते हैं। मुख्यमंत्री नीतीश कुमार की गाड़ी वहां पर रुकती है। मुख्यमंत्री नीतीश कुमार खुद पूछते हैं कि आखिरकार इनको क्या चाहिए।
और जिन पांच लड़कों ने मिलकर काफिले को रोका, उन लड़कों की मांग थी कि हमारे जिले में मुख्यमंत्री महोदय एक यूनिवर्सिटी दे दें, एक विश्वविद्यालय बनवा दें। और उन्हीं पांच लड़कों में से दो लड़के आज हमारे साथ मौजूद हैं। एक का नाम विपुल चौबे है तो दूसरे आशीष जी हैं। और हम बातचीत करेंगे कि आखिरकार उस दिन हुआ क्या था, पूरी की पूरी योजना कैसे बनी कि मुख्यमंत्री तक अपनी बात को पहुंचाना है और मुख्यमंत्री तक बात पहुंची तो उसके बाद अब तक क्या हुआ। उस अब आगे बातचीत करने से पहले हम अपना परिचय दे दें। नमस्कार, मेरा नाम है मोहित कुमार सिंह और आप जनता जंक्शन देख रहे हैं। सबसे पहला सवाल विपुल जी से होगा कि उस दिन पूरी की पूरी योजना कैसे बनी, वहां पर जब लड़के पहुंचते हैं, मुख्यमंत्री नीतीश कुमार को रोकते हैं, तब मुख्यमंत्री ने क्या कहा?
सबसे पहले तमाम आपके तमाम दर्शकों का आभार रहेगा। और सबसे पह, सबसे पहले हम लोग एक अचानक से मुख्यमंत्री जी का गोपालगंज में आने का प्लान हुआ, तो पहले वो हेलीकॉप्टर से आने वाले थे, उसके बाद से बाई रोड उनका रूट मैप बना। तो अचानक हम लोगों को पता चला कि मुख्यमंत्री हमारे बाई रोड आ रहे हैं और हमारे घर के तरफ से ही आ रहे हैं। तो हम लोगों ने गोपालगंज में एक विश्वविद्यालय के लिए पिछले दो वर्षों से लगातार आंदोलन कर रहे हैं, लगातार संघर्षरत हैं। और हम लोग को लगा कि अगर हमारे मुख्यमंत्री जी हमारे घर के तरफ से जा रहे हैं तो हम लोग उनको रोक करके अपना ज्ञापन दे दें और ज्ञापन के माध्यम से हम उनको अवगत करा दें कि गोपालगंज में एक विश्वविद्यालय की ज़रूरत है। गोपालगंज के युवा बाहर जाके पढ़ाई कर रहे हैं, इससे बेहतर है कि 30 लाख के जनसंख्या पे एक गोपालगंज में विश्वविद्यालय दिया जाए।
हम सुने कि प्रशासन वाले लोग घसीट कर हटा दिया वहां से, वो लोग कई कई सौ मीटर तक घसीटता रहा।
लगभग हम लोगों को चार तीन चार सौ मीटर तक प्रशासन के लोग कम से कम पच्चीस पचास के संख्या में हम लोग पांच युवाओं को पहले घसीटा गया, उसके बाद से डंडे से मारा था लो तो आज भी दाग पड़ा है। तो ये बर्बरता पूर्वक उन लोगों ने हम लोगों पे लाठी भी चलाया और ज़बरदस्ती खींच करके हटाया गया भी, जबकि मुख्यमंत्री जी हम काफिला रोके थे और ये भी पूछे थे कि क्या मामला है बताओ, लेकिन प्रशासन के लोग हम लोगों को वहां जाने नहीं दिए, हम लोगों से बात नहीं करने दिए।
अब अगला सवाल आशीष जी आपसे होगा कि इतना सब कुछ हुआ, उसके बाद आप लोगों को प्रशासन के लोग वहां से हटाते हैं, आपको हाजत में भेजा जाता है, वहां पर कोई आया क्या, बातचीत हुई कि मुख्यमंत्री के पास हम आपकी बात को पहुंचाना चाहते हैं, कोई प्रशासन के लोग आए हैं?
जी, नगर थाना के इंस्पेक्टर हैं ललन जी, उनके द्वारा ये हम लोग को आश्वासन दिया गया कि आप लोग का ज्ञापन जो है मुख्यमंत्री जी के द्वारा स्वीकार किया गया है। लेकिन ये बात मुझे पूर्णतः नहीं पता है कि ये सच ही है या फिर नहीं है, लेकिन आश्वासन तो दिया गया जिला प्रशासन के द्वारा कि आप लोग का ज्ञापन जो है वो मुख्यमंत्री के द्वारा स्वीकार किया गया है।
अच्छा, एक, एक और सवाल रहेगा कि उन्होंने आश्वासन स्वीकार किया, आश्वासन स्वीकार नहीं किया, वो तो अलग बात है। प्रशासन के लोग जब हायत में आ रहे थे तो वो लोग क्या कह रहे थे?
प्रशासन के लोग अब हमारे जिला के प्रशासन के लोग अच्छे हैं। वो हम लोग हम लोग हम लोग से पूछताछ किए कि आप लोग का मामला क्या है और क्यों आप लोग माननीय मुख्यमंत्री जी का काफिला रोकने का काम किए। हम लोगों ने सब कुछ बताया कि विगत दो वर्षों से हम लोग इस पर लड़ाइयाँ लड़ रहे हैं। पटना पैदल आने का काम किया था हमने, तब माननीय मुख्यमंत्री जी हमसे मिलने से मना कर दिए। तो आखिरकार हमने ये प्लान बनाया कि कैसे मुख्यमंत्री जी तक अपना ज्ञापन पहुँचाने पहुँचाया जाए। तो हम लोग को ये सही लगा तो हम लोगों ने किया। अब हम लोग के हाथ में एक सैंतालीस सौ था नहीं, एक ज्ञापन था जो कि मुख्यमंत्री जी को देना था। अब वोट दिए हैं तो भाई इतना तो ले ही सकते हैं, दो मिनट का समय तो ले ही सकते हैं। लेकिन माननीय मुख्यमंत्री जी रुके भी, लेकिन जिला प्रशासन का रवैया थोड़ा अच्छा नहीं था और वो हम लोग को सौ मीटर तक पीछे खींचते चले गए और हम लोग बात ना कर पाए मुख्यमंत्री जी से।
इन्होंने कहा कि हाथ में के सैंतालीस नहीं था, फिर भी लाठियां चली आपने बोला। अब क्या लग रहा है कि मिल जाएगा गोपालगंज को विश्वविद्यालय?
देखिए, सबसे बड़ी बात है कि हम लोग कलम के सिपाही हैं और अपनी बातों को एकदम साधारण पूर्वक पहुंचाना चाह रहे हैं। और लगातार आप लोगों को भी ज्ञात होगा कि लगातार हम लोग संघर्ष कर रहे हैं आपके चैनल के द्वारा, कितना हम लोग का वीडियो पड़ा है। और हम लोग गोपालगंज से पटना भी आ चुके हैं बिहार सुधार चेतना पदयात्रा लेकर के, जिसमें जी, और मुख्यमंत्री जी के आवास के सामने हम लोग तीन चार दिन बैठे भी थे और उस समय हम लोग को हाजत में बंद करके भगा दिया गया।
पैदल गोपालगंज से पटना,
फिर हम लोगों के दिमाग में आया कि अगर मुख्यमंत्री जी कभी मिलना होगा तो हम लोग ज्ञापन देंगे, और बेशक मिल करके ही रहेगा, हमको उम्मीद है, क्योंकि हम लोग ये लड़ाई अनवरत जारी रखेंगे। इस लड़ाई को हम लोग ख़त्म करने वाले नहीं हैं। जब तक गोपालगंज में एक विश्वविद्यालय नहीं हो जाता है, हम इस लड़ाई को आगे जारी रखेंगे।
गोपालगंज हो, गोपालगंज के आसपास का यह क्षेत्र हो, वहां पर कोई विश्वविद्यालय नहीं है। छपरा में एगो जेपी यूनिवर्सिटी है। जेपी यूनिवर्सिटी का हाल सबको पता है कि जेपी यूनिवर्सिटी का हाल कैसा है। वहां पर लेट सेशन कित, कितना कितना साल, दो दो साल, तीन तीन साल, तीन साल का जो कोर्स है वो पांच साल छह साल में हो रहा है। तो ऐसी स्थिति में मतलब अपनी मांग को सरकार तक पहुंचाना भी ऐसा नहीं लग रहा कि पाप हो गया है।
अ, बिल्कुल, ये जैसे कि प्रशासन के लोग ऐसा बर्ताव कर दिए कि लग रहा है कि पाप हो गया है। लेकिन हम लोग देखिए, चूंकि 28 से 30 लाख की जनसंख्या है गोपालगंज की, और कहा जाता है कि सबसे ज़्यादा युवा हैं, और युवाओं को अगर <clears throat> बाहर जाना पड़े, गोपालगंज से बाहर जाते हैं युवा, हम भी इलाहाबाद विश्वविद्यालय के छात्र हैं, आखिर क्यों? हमको भी गोपालगंज में पढ़ने की इच्छा है, हम भी गरीब परिवार से आते हैं, हमारे पास भी पैसा नहीं है, माता पिता परेशान हो जाते थे महीना जब आता था तो। तो ये सब के सोचते हुए, और हम लोग तो कैसे कैसे भी बाहर चले जाते हैं, लेकिन हमारी बहनों का क्या, वो मजबूरन अपनी प्रतिभा को दाब के और अंततः शादी ब्याह करके किसी घर में जा करके रोटियां बनाने का काम करती हैं, उनके प्रतिभा को सरकार दाब रही है। अगर कितना हमारी बहनें हैं जो बाहर नहीं जाती हैं, बाहर नहीं जाके पढ़ पाती हैं और उनकी प्रतिभा दब जाती है, इसी को देखते हुए हम लोग गोपालगंज में एक विश्वविद्यालय की मांग किए हैं। और अगर मिलता है तो समझ लीजिए कि न जाने कितनी बहनों को, बहनों का भविष्य सुनिश्चित हो जाएगा और न जाने कितने युवा साथियों का भविष्य सुनिश्चित हो जाएगा।
गोपालगंज में उपचुनाव होना है, उपचुनाव में फिर तमाम नेता जाएंगे, खूब दौरा होगा, खूब रैली होगा। आप लोग क्या इसी हिम्मत के साथ लगे रहेंगे कि उपचुनाव में जो नेता जाएगा उसे मांगेंगे, कहेंगे कि हमको इन विश्वविद्यालय दीजिए?
चूँकि एक विधायक चाहे तो हम लोग को उपचुनाव से कोई लेना देना नहीं है अभी, ऑनेस्टली बताएं तो हम लोग का है कि अगर माननीय मुख्यमंत्री से मुलाकात हो, राज्यपाल से मुलाकात हो, हम लोग काफ़ी ज़्यादा मात्रा में चाहते हैं कि हमारे साथ स्टूडेंट इकट्ठा हो जाएं। हम लोग उस तरह से पॉलिटिक्स अभी नहीं करनी है। हम लोग को यूनिवर्सिटी चाहिए, एक हम लोग क्या अच्छा स्वास्थ्य चाहिए, यही चाहिए ना एक अच्छे भविष्य के लिए। तो अभी हम लोग को उपचुनाव में
शायद हम आप हमारे सवाल को समझ नहीं, हम कहें कि उपचुनाव में नेताओं का दौरा होगा, रैली होगा, आप लोग इसी प्रकार से फिर सामने जाएंगे, कहेंगे कि भाई वोट मांगने तो आएंगे उपचुनाव में, तो आप कहेंगे कि अगर गोपालगंज से वोट लेना है तो आप कहिए कि हम विश्वविद्यालय देंगे।
बिल्कुल बिल्कुल, ये काम तो हम लोग करेंगे ही कि अगर आप आने वाले भविष्य में एक विधायक बनते हैं तो बिल्कुल आपका अगर इस तरह से सोच है कि हाँ गोपालगंज में विश्वविद्यालय होना चाहिए तो बिल्कुल हम मांगेंगे, उनसे मांगने का काम करेंगे। अगर वो स्वीकार करते हैं तो हम वोट देने का उनको काम करेंगे।
अब आखिरी सवाल होगा कि अब तक लड़ाई कितना आगे जा चुकी है, गोपालगंज के कितने युवा आपके साथ जुड़ चुके हैं, और क्या गोपालगंज में जमीनी स्तर पर एक, एक जो कहा जाता है कि मतलब समर्थन या फिर कह लीजिए कि लोग जागरूक हो रहे हैं कि हम विश्वविद्यालय चाहिए, लोग खड़े हो रहे हैं।
देखिए जी, सबसे बड़ी बात है कि हम लोग लगातार हर प्रखंड में हम लोग एक बैठक कर रहे हैं, जिस बैठक में तमाम युवाओं को इकट्ठा कर रहे हैं। आप देखे होंगे दो तीन बैठक हम लोग अभी सुनिश्चित कर चुके हैं और दो तीन बैठक हम लोग का हो भी चुका है। उसमें हम लोग लगातार युवाओं को इकट्ठा करके उन लोगों को बताया जा रहा है कि विश्वविद्यालय का क्या, अगर गोपालगंज में विश्वविद्यालय आता है तो उसका क्या प्रभाव पड़ेगा। उन लोगों को जागरूक किया जा रहा है ताकि युवा जैसे जगेंगे उसके बाद से हम लोग फिर से गोपालगंज में डीएम साहब को ज्ञापन दे के पैदल आएंगे और पटना की सड़कों को जाम करेंगे अगर हमको विश्वविद्यालय नहीं मिलता है। और एक और सवाल आपने आशीष जी से पूछा कि क्या आने वाले समय में अगर किसी बड़े बड़े नेता गोपालगंज में उपचुनाव में आते हैं तो आप लोग का यही बिल्कुल रहेगा। हम आपसे वादा करते हैं और गोपालगंज के सभी जनता से हम वादा करते हैं कि जितने बड़े से बड़े नेता आ जाएं हम उनको भी रोकेंगे, और इसलिए रोकेंगे कि हमको गोपालगंज में विश्वविद्यालय देखना है, हमको चाहिए विश्वविद्यालय, हम पीछे नहीं हटेंगे। आज वादा करते हैं कि जितने भी बड़े से बड़े नेता आ जाएं हम सबको रोक करके अपना ज्ञापन देंगे। उसके लिए चाहे हमको जेल जाना पड़े, चाहे कितना लाठियां खाना पड़े, चाहे गोली का खाना पड़े, हम रोकेंगे और अपनी बातों को पहुंचाएंगे।
तो हमारे साथ विपुल जी थे, आशीष जी थे, इन पांच लड़कों में से दो लड़के ये भी थे जिन्होंने मुख्यमंत्री का काफिला रोक दिया, और हौसला अभी भी इतना है कि कह रहे हैं कि उपचुनाव में फिर नेता पहुंचेंगे तो चाहे कुछ भी हो जाए हम काफिला रोकेंगे, हम उनके सामने जाएंगे, कहेंगे कि गोपालगंज को विश्वविद्यालय चाहिए और हम विश्वविद्यालय लेकर रहेंगे।
इस टीम में राजकुमार भैया थे, अभिषेक दुबे जी थे और रंजीत यादव भैया थे और हम थे और आशीष जी थे।
इन सभी युवाओं को धन्यवाद रहेगा कि इनकी वजह से ये कार्यक्रम सफल हो पाया और आगे इनके इनके वजह से हम लोग बहुत मजबूती से काम कर रहे हैं और टीम बना रहे हैं आगे भी।
तो बाकी आप हौसला देख रहे हैं। अब सरकार को विचार करना है कि ऐसे जो जो शिक्षा के लिहाज से अगर बात की जाए तो गोपालगंज में कोई यूनिवर्सिटी नहीं है, आसपास के अगल बगल के जिलों में भी कुछ कुछ वैसा नहीं है। तो सरकार को ध्यान देना पड़ेगा कि वहां की लड़की, वहां का लड़का कैसे पढ़ेगा, बिहार में रहकर उसको शिक्षा मिलेगी कि नहीं मिलेगी। मांग इनकी बिल्कुल जायज है, तरीका चाहे जो हो। बाकी आप क्या सोचते हैं कमेंट बॉक्स में लिखकर बताइएगा, वीडियो शेयर कीजिएगा। गोपालगंज के हैं तो शेयर करके अपना समर्थन दिखाइए और गोपालगंज के जो युवा, जो चार पांच युवा मिलकर मुहिम चला रहे हैं उसमें अपना समर्थन दीजिए। बाकी बहुत बहुत धन्यवाद।